प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम बात करेंगे नागरिकता की संकल्पना। नागरिकता की संकल्पना का अर्थ, स्वरूप और प्रकार। आज के लेक्चर में हम ये तीन बातें लेंगे जो कि किसी न किसी रूप में प्रत्येक प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षा में अवश्य ही पूछा जाता है। इसी के साथ में स्नातक स्तर की तैयारी कर रहे विद्यार्थी और स्नातकोत्तर स्तर की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों को भी भाई नागरिकता की संकल्पना की जानकारी होना अति आवश्यक है। तो आज हमारा जो चर्चा का विषय है वो क्या है? नागरिकता की संकल्पना का अर्थ, स्वरूप और प्रकार, तीन बातें लेंगे। डियर स्टूडेंट्स, प्रतिदिन जो हम एक लेक्चर हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोड करते हैं उसकी जानकारी आपको हो सके, इसके लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आशा करता हूँ आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। Thank you very much, thank you very much. इसी के साथ में आपका ये परम दायित्व है कि जिन विद्यार्थियों को हमारे चैनल की जानकारी है वो विद्यार्थी राजनीति विज्ञान विषय से तैयारी कर रहे विद्यार्थियों को भी हमारे चैनल के बारे में अवगत कराएं, जिससे कि सभी विद्यार्थियों का किसी न किसी रूप में हित हो सके और मेरे प्यारे विद्यार्थियों का हित करना ही मेरा लक्ष्य है। इसी के लिए मैंने यह यूट्यूब चैनल बनाया है, जिससे कि मैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों को संपूर्ण राजनीति विज्ञान का जो पाठ्यक्रम है वह तरीके से समझा सकूं, उनको इधर-उधर भटकने की कतई आवश्यकता ना हो। मैंने लगभग 25 वर्षों से महाविद्यालयों के अंतर्गत जब राजनीति विज्ञान पढ़ाया तो देखा कि वास्तव में विद्यार्थियों की इसकी पूर्ण जानकारी हो ही नहीं पाती है, ना ही उनको ठीक तरीके से बताया जाता है। तो मैं मेरे उस संकल्प को मेरे यूट्यूब चैनल के माध्यम से पूरा करना चाहता हूँ। क्या कि मेरे विद्यार्थियों के लिए मैं राजनीति विज्ञान विषय में जो गोते लगाता हूँ, तैरता हूँ, डूबता हूँ, किस लिए? इसलिए कि मेरे प्यारे विद्यार्थी राजनीति विज्ञान को ठीक से समझ सकें। ये स्टूडेंट्स ध्यान दें। नागरिकता की संकल्पना, अब हम इसको समझाएं उससे पहले जैसा कि कुछ विद्यार्थियों ने मुझे कमेंट के माध्यम से बतलाया था कि सर हम जो है आपके जो ये टॉपिक्स होते हैं इसकी स्क्रीनशॉट ले सकें, तो इसके लिए आप थोड़ा सा हमें मौका अवश्य दें। ये स्टूडेंट्स आप इसकी स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले लीजिएगा, मैं एक तरफ हो जाता हूँ। यस, <clears throat> यहाँ मैंने सभी महत्वपूर्ण बातें नोट कर रखी हैं, आप स्क्रीनशॉट लीजिएगा। यस, ओके, ध्यान दें भाई, वास्तव में नागरिकता की संकल्पना को समझें। इसके लिए मैंने जब पिछला जो लेक्चर तैयार किया था वो नागरिक अधिकार और मानव अधिकार के संबंध में था। मैंने जब नागरिक अधिकार और मानव अधिकार समझाए थे तो अंत में यह कहा था कि भाई वास्तविक रूप में जो नागरिक अधिकार हैं वो नागरिकता के आधार पर दिए जाते हैं, अर्थात वास्तव में नागरिक अधिकार केवल उन्हीं व्यक्तियों को मिलते हैं जो राष्ट्र राज्य के नागरिक होते हैं। मैंने ये संकेत किया था और फिर ये कहा था कि अगला जो हमारा लेक्चर होगा वो नागरिकता के संदर्भ में ही होगा, तो आज हम उसी की चर्चा कर रहे हैं। तो सबसे पहले ध्यान दें, वास्तव में यहाँ मैंने डायग्राम बनाया है कि नागरिक अधिकार और मानव अधिकार, इसका भावार्थ क्या है भाई, नागरिक अधिकार क्या है, है मानव अधिकार क्या है। इसके लिए मैंने अलग से वीडियो अपलोड कर दिया है, पीछे वाला जो वीडियो है आप देखिएगा, प्लेलिस्ट के अंतर्गत देखिएगा। बाकी मैं क्रमबद्ध रूप में सभी टॉपिक्स को आपके लिए तैयार करता हूँ, बीच के अंतर्गत इधर उधर की कोई बातें नहीं लेते हैं। जब एक अवधारणा पूरी हो जाती है तो ही हम आगे बढ़ते हैं। तो मैंने आपको कहा था कि वास्तव में जो नागरिक अधिकार होते हैं, नागरिक अधिकारों का जो मूल स्रोत होता है वो नागरिकता होता है। इसका भावार्थ क्या होगा, मैंने यहाँ नोट भी कर दिया, स्रोत नागरिकता, मनुष्य की गरिमा। क्या कि वास्तव में नागरिक अधिकार वो अधिकार होते हैं। देखो जब तक ये दोनों बातें नहीं समझेंगे आप नागरिकता की संकल्पना को नहीं समझ सकते हैं। नागरिक अधिकार वो अधिकार होते हैं जो किसी देश के अंतर्गत उसी व्यक्ति को दिए जाते हैं जो उस देश का, राज्य का नागरिक होता है। जो उसका नागरिक है केवल उसे ही ये नागरिक अधिकार दिए जाएंगे। तो इसका मतलब नागरिक अधिकार का जो स्रोत है वो क्या है, नागरिकता। ठीक है, आपसे कंपटीशन पूछा जा सकता है। इसका स्रोत क्या है, नागरिकता। मतलब जिसके पास नागरिकता है केवल उसी ही व्यक्ति को नागरिक अधिकार दिए जाएंगे। एक बात, मानवाधिकार ऐसे अधिकार हैं जो किसी मनुष्य को मनुष्य होने के नाते ही दिए जाते हैं, चाहे व्यक्ति राज्य का नागरिक है या नहीं, इससे कोई लेना देना नहीं है, वह मनुष्य है बस। मनुष्य होने के नाते वह गरिमा से संपन्न है, सम्मान के योग्य है। मनुष्य मनुष्य होने के नाते ही अपने आप में साध्य है, ये किसी का साधन नहीं है।
इस आधार पर यहाँ पर अधिकार दिए जाते हैं। अर्थात मैंने यहाँ लिखा है मनुष्य की गरिमा, मतलब जो मानवाधिकार होते हैं वो मानवाधिकार वास्तविक रूप में राज्य के अंतर्गत सभी मनुष्यों को दिए जाते हैं, चाहे उसकी वहाँ की नागरिकता है या नहीं है। अर्थात वह मनुष्य है, मनुष्य होने के नाते ही वह गरिमा से संपन्न है, डिग्निटी, गरिमा। अर्थात यहाँ वास्तव में जो मानव अधिकार होते हैं वो केवल व्यक्ति की गरिमा के नाते उसको दिए जाते हैं, गरिमा के नाते दिए जाते हैं, जबकि यहाँ नागरिकता के आधार पर दिए जाते हैं। तो नोट कीजिएगा ये बात। अब मूल बात जो अगली आती है, देखो फिर बोल रहा हूँ मैं, नागरिक अधिकार का स्रोत नागरिकता है, जबकि मानव अधिकार का स्रोत मनुष्य की गरिमा है। गरिमा मतलब यहाँ जो अधिकार दिए जाएंगे ना वो केवल व्यक्ति की गरिमा के आधार पर दिए जाते हैं। मतलब मनुष्य मनुष्य है, इस नाते गरिमा से संपन्न है, सम्मान के योग्य। मनुष्य मनुष्य है, इस नाते ही वह अपने आप में साध्य है, वह किसी का साधन नहीं है। तो केवल गरिमा के आधार पर ही यहाँ जो है अधिकार दिए जाते हैं, मतलब वो मनुष्य है, बस बात ये, और मनुष्य है तो इस नाते उसे मानव अधिकार दिए जाएंगे। बाकी मैंने पिछली वीडियो में सारी बातें स्पष्ट कर दी हैं। अब मूल बात ये आती है कि नागरिक अधिकार का जो स्रोत है वो नागरिकता है। मतलब एक व्यक्ति जब तक राज्य का नागरिक नहीं बन जाएगा, उसको नागरिकता प्राप्त नहीं हो जाती है, तब तक उसे नागरिक अधिकार नहीं दिए जाएंगे। लेकिन नागरिकता क्या चीज़ है, इस बात की चर्चा करेंगे आज हम। क्या नागरिकता है क्या चीज़, नागरिकता का अर्थ, स्वरूप और प्रकार, तीन बातें ले रहे हैं। अब शुरू होगा ना यहाँ भाई, नागरिकता वास्तव में नागरिक अधिकार का स्रोत है। यस भाई, नागरिक अधिकार राज्य के द्वारा केवल उन्हीं व्यक्तियों को दिए जाते हैं जिन व्यक्तियों के पास राज्य की नागरिकता है। क्या राज्य की नागरिकता है? तो नागरिकता क्या चीज़ है इसको समझना है, ध्यान दें। सबसे पहले लेंगे नागरिकता का अर्थ, बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। मैंने यहाँ आपके लिए डायग्राम बना दिया है, नागरिकता का स्वरूप, व्यक्ति और राज्य का परस्पर संबंध। फिर यहाँ मैंने नोट किया व्यक्ति इधर राज्य, कर्तव्य और दायित्व, निष्ठा, संरक्षण, नागरिकता, राजनीतिक और सामाजिक अधिकार। क्या नागरिक, राजनीतिक और सामाजिक अधिकार। अब ये जो डायग्राम, इसमें सारी बातें आ जाती हैं, एक एक मैं समझाऊंगा इनके माध्यम से, ध्यान दें। सीधा सा अर्थ है नागरिकता का। देखो ये हो गया नागरिक अधिकार स्रोत नागरिकता, पर नागरिकता क्या है ध्यान दें। नागरिकता वह स्थिति जिसमें व्यक्ति किसी राजनीतिक समुदाय का पूर्ण और उत्तरदायी सदस्य होता है और सार्वजनिक जीवन में भाग लेता है। ध्यान दें, यहाँ लिखा है नागरिकता वह स्थिति है जिसमें व्यक्ति, जिसमें व्यक्ति, ये व्यक्ति राज्य, जिसमें व्यक्ति राजनीतिक समुदाय का, राजनीतिक समुदाय का, राज्य का, राजनीतिक समुदाय का पूर्ण और उत्तरदायी सदस्य होता है और सार्वजनिक जीवन में भाग लेता है। यस, वो क्या है? नागरिकता। अच्छा, अब नागरिकता को समझें उससे पहले नागरिक कौन, ध्यान देंगे। नागरिक ऐसा व्यक्ति है जो राज्य के प्रति, जो राज्य के प्रति ये होगा निष्ठा, राज्य के प्रति निष्ठा रखता है और उसे राज्य का संरक्षण प्राप्त होता है। आप ध्यान देंगे, नागरिक ऐसा व्यक्ति है जो राज्य के प्रति, जो राज्य के प्रति निष्ठा रखता है और इसके बाद में उसे राज्य का संरक्षण प्राप्त होता है। ये व्यक्ति राज्य के प्रति निष्ठा रखता है और उसके बदले में उसे संरक्षण प्राप्त होता है। ये लिखिया मैंने यहाँ पर, क्या? राज्य का संरक्षण प्राप्त होता है, मतलब व्यक्ति राज्य के प्रति निष्ठा रखता है और बदले में उसे संरक्षण प्राप्त होता है, वह क्या है? नागरिक कहलाएगा। ठीक है, अब अगली बात आप बिंदु के रूप में नोट कर सकते हैं, ये इसका अभिप्राय होगा। उसके बाद में यहाँ जो है पहला पॉइंट्स बना सकते हैं, दूसरा पॉइंट्स ये हो गया नागरिक, और तीसरा पॉइंट्स हो गया क्या कि नागरिकता का विचार बहुत पुराना है, परंतु आधुनिक युग में ये राष्ट्र राज्य के अंतर्गत व्यक्ति की हैसियत का संकेत देता है। अब ये नोट कीजिएगा, व्यक्ति की हैसियत का संकेत देता है। ठीक है, अब बहुत पुराना है नागरिकता का विचार, इसका क्या मतलब है? इसके ऊपर हम नागरिकता का इतिहास या ऐतिहासिक विकास इस नाम से अलग से वीडियो अपलोड करेंगे इसके बाद में। यहाँ तो मैं इतना ही संकेत दूंगा बस, क्या नागरिकता का विचार बहुत पुराना है, इसका मतलब वास्तविक रूप में प्राचीन समय से ही किसी न किसी रूप में इसके ऊपर विचार दिए गए हैं। जैसे हम ज़्यादा पीछे ना जाकर राजनीति विज्ञान के जनक अरस्तु से इसकी शुरुआत करें मान लीजिएगा, तो अरस्तु ने भी जो है नागरिकता का सिद्धांत दिया है। जैसा कि अरस्तु कहते हैं कि नागरिक कौन? नागरिक केवल वही जो कि राजनीतिक व्यवस्था में, हम्म, क्या बोल रहा मैंने, राजनीतिक व्यवस्था में या हम ये कहें न्याय व्यवस्था में, प्रशासनिक व्यवस्था के अंतर्गत जो व्यक्ति सक्रिय रूप में भाग लेता है केवल वो ही नागरिक है, बाकी नागरिक नहीं है। जैसे इस स्थिति में देखें तो ना तो महिलाओं को उन्होंने जो है नागरिक माना है, हम्म, इसी के साथ में वास्तविक रूप में उन्होंने जो है जो मजदूर लोग होते हैं उनको भी इसके अंतर्गत सम्मिलित नहीं किया। मतलब उनका कहना केवल यही है कि जो सक्रिय रूप से प्रशासनिक व्यवस्था में, न्याय व्यवस्था में भाग लेता है केवल वो ही नागरिक है, बाकी नागरिक नहीं है। तो बड़ी संकुचित परिभाषा दी थी, पर मूल भावार्थ ये है कि किसी न किसी रूप में अरस्तु ने जो है नागरिकता के बारे में अपने विचार दिए हैं। इसके बाद में आगे जब हम बढ़ते हैं तो मध्य युग के अंतर्गत भी इसके विचार दिए गए हैं और आधुनिक समय में तो इसका जो है पूर्ण रूप में विचार दिया ही गया है। अब किस किस रूप में क्या क्या विचार दिए गए हैं इसके लिए मैं अलग से वीडियो अपलोड करूँगा। यहाँ तो केवल आप यही नोट करेंगे नागरिकता का विचार बहुत पुराना है, परंतु आधुनिक युग में यह राष्ट्र राज्य के अंतर्गत व्यक्ति की हैसियत का संकेत देता है। मतलब जो आज के राज्य हैं उनको राष्ट्र राज्य की संज्ञा दी जाती है। अब इसी संदर्भ में वास्तव में मैंने यहाँ लिखा है कि प्रकार, इसी संदर्भ में नागरिकता मुख्यतः दो प्रकार की होती है, औपचारिक नागरिकता और तात्विक नागरिकता। ध्यान देंगे आप, इसको समझना है, औपचारिक नागरिकता और तात्विक नागरिकता, ध्यान देंगे।
राष्ट्र राज्य की सदस्यता पर्याप्त मानी जाती है। मतलब औपचारिक जो नागरिकता है, ये तात्विक है, औपचारिक नागरिकता जो है वास्तव में इसका सीधा सा भावार्थ ये है कि औपचारिक नागरिकता के लिए जो व्यक्ति होता है उसे राष्ट्र राज्य की सदस्यता प्राप्त कर लेनी चाहिए, और यदि वह राज्य की, यहाँ मैंने नोट कर दिया राज्य, राज्य की, राष्ट्र राज्य की सदस्यता प्राप्त कर लेता है तो इस आधार पर उसे जो नागरिकता प्राप्त होती है वह औपचारिक नागरिकता कहलाती है। तो औपचारिक नागरिकता में केवल राष्ट्र राज्य की सदस्यता ही पर्याप्त मानी जाती है, अर्थात वह उसकी सदस्यता ग्रहण कर लेता है तो वह वहाँ का नागरिक मान लिया जाता है, जिसे कि औपचारिक नागरिकता कहा जाता है। तो पुनः दोहरा रहा हूँ, औपचारिक नागरिकता के अंतर्गत क्या होता है, राष्ट्र राज्य की सदस्यता ही पर्याप्त मानी जाती है। जबकि दूसरा क्या है, तात्विक नागरिकता। भाई तात्विक नागरिकता के अंतर्गत राष्ट्र राज्य के अंतर्गत अपने पूर्ण सदस्यों को जो नागरिक, राजनीतिक, सामाजिक अधिकार प्राप्त होते हैं। मतलब वास्तव में तात्विक नागरिकता के अंतर्गत ये माना जाता है कि राष्ट्र राज्य के अंतर्गत अपने पूर्ण सदस्यों को, अपने पूर्ण सदस्यों को जो नागरिक, राजनीतिक, सामाजिक अधिकार प्राप्त होते हैं वो जो है तात्विक नागरिकता के अंतर्गत आते हैं। यहाँ तो केवल सदस्यता ही पर्याप्त मानी जाती है, जबकि यहाँ नागरिक, राजनीतिक और सामाजिक अधिकार भी प्राप्त होते हैं। यह अंतर आपको नोट करना है। एग्जाम में किसी भी रूप में यहाँ प्रश्न बनाया जा सकता है और आपसे पूछा जा सकता है, गलत नहीं होना चाहिए। औपचारिक नागरिकता, तात्विक नागरिकता। आशा करता हूँ यहाँ तक ये बात समझ गए होंगे। हाँ, मैंने यहाँ जो लिखा नागरिकता का विचार बहुत पुराना है, मैं फिर कह रहा हूँ इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो अपलोड करूँगा, किस नाम से, नागरिकता का इतिहास। यस, इसको ज़रूर देखिएगा, इसमें सारी बातें मैं आपको तरीके से समझाऊंगा, एक बात शेष नहीं रहेगी। मैं अरस्तु से भी पहले इसके बारे में क्या कुछ विचार थे उनकी भी चर्चा करूंगा, उसके बाद में अरस्तु की भी चर्चा करूंगा, मध्य युग की भी चर्चा करूंगा और आधुनिक समय में इसके बारे में क्या विचार दिए जा रहे हैं इनकी भी चर्चा करूंगा, मगर इसके लिए अलग से हम एक लेक्चर तैयार करेंगे। डियर स्टूडेंट्स ध्यान दें, क्लियर हो गया यहाँ तक। इसके बाद में मैंने यहाँ नोट किया है क्या कि राज्य में नागरिकता की शर्तें संविधान और कानून से निर्धारित होती हैं या होता है क्या, राज्य में नागरिकता की शर्तें संविधान और कानून से निर्धारित होता है। नोट कीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण बात है। मतलब यहाँ भाई कोई भी राष्ट्र राज्य हो, कोई भी राज्य हो, तो राज्य के अंतर्गत वास्तव में जो नागरिकता की शर्तें होती हैं, जो कंडीशंस होती हैं, शर्तें होती हैं, वो संविधान और कानून से निर्धारित होता है। ये नहीं होता है कि जी चाहे उसको जो है नागरिकता प्रदान कर दी जाएगी। तो अब ये उस संविधान विशेष के ऊपर निर्भर करता है।
है? मतलब भाई प्रत्येक देश का अपना एक जीवन मार्ग होता है, हुँ? अपना एक लक्ष्य होता है, और उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए किसी न किसी रूप में कोई न कोई मार्ग तैयार किया जाता है और वो मार्ग संविधान होता है। तो संविधान के अंतर्गत वास्तविक रूप में व्यक्ति और राज्य के पारस्परिक संबंधों का उल्लेख वहाँ की परिस्थितियों के अनुसार किया जाता है। क्या वहाँ की परिस्थितियों के अनुसार किया जाता है? तो प्रत्येक देश के अंतर्गत वास्तविक रूप में नागरिकता की शर्तें अपनी देश की परिस्थिति के हिसाब से होती हैं। क्या कहा मैंने? अपने देश की परिस्थिति के हिसाब से होती हैं। इसलिए मैंने नोट किया है कि राज्य में नागरिकता की शर्तें संविधान और कानून से निर्धारित होती हैं। भाई प्रत्येक देश का संविधान अपनी परिस्थितियों के हिसाब से ही तो बनाया जाता है। हुँ? जैसे जैसे वहाँ का जो है समय, परिस्थितियाँ हैं वो परिवर्तित होता है, उसके हिसाब से संविधान भी बदलता रहता है। तो इसी हिसाब से वास्तव में जो नागरिकता है, नागरिकता की शर्तें भी किसी न किसी रूप में संविधान के अंतर्गत उल्लेखित कर दी जाती हैं, कानून के द्वारा निर्धारित कर दी जाती हैं। जैसे मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ, मैंने यहाँ नोट भी किया, जैसे भारत, तो जैसे भारत के अंतर्गत वास्तविक रूप में भारतीय संविधान के भाग दो के अंतर्गत नागरिकता की चर्चा की गई है और अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक नागरिकता का ही उल्लेख किया गया है। अब किस रूप में किया गया, क्या कुछ है, ये जब हम भारतीय राज व्यवस्था समझा रहे होंगे उस समय ये सारी बातें आपको बता दी जाएंगी। यहाँ तो मैंने केवल एक एग्जाम्पल दिया है कि वे जैसे भारत के अंतर्गत संविधान में इसका उल्लेख किया गया, तो उसी प्रकार से अन्य देशों के अंतर्गत भी जो है नागरिकता की जो शर्तें होती हैं वो संविधान और कानून के द्वारा जो है निर्धारित कर दी जाती हैं। नोट कीजिएगा। यस, आगे बढ़ते हैं। अगली जो बात आ रही है बहुत महत्वपूर्ण है, अप्रवासियों को अपनी नागरिकता आसानी से प्रदान नहीं करता। मतलब कोई भी जो राज्य होता है, कोई भी जो राष्ट्र राज्य होता है, वह जो अप्रवासी होती हैं उनको इतनी सरलता से जो है नागरिकता प्रदान नहीं की जाती है, बड़ी मुश्किल से नागरिकता प्रदान की जाती है। इसकी कुछ शर्तें होती हैं जिन शर्तों को पूरा किया जाना जरूरी होता है, और जो ये शर्तें होती हैं वो वास्तव में संविधान के द्वारा निर्धारित कर दी जाती हैं, और प्रत्येक देश का संविधान अपनी परिस्थिति के हिसाब से बनाया जाता है, तो उस हिसाब से वहाँ की शर्तें होती हैं। जैसे कि भारतीय संविधान के अंतर्गत मैंने आपको अभी आपको बताया था कि भारतीय संविधान के अंतर्गत भाग दो के अंतर्गत अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक इसका उल्लेख किया गया, तो इसी तरीके से अन्य देशों के संविधानों में भी किसी न किसी रूप में इसका उल्लेख किया जाता है। ठीक है, अब क्या है, मैंने यहाँ लिखा त्याग, इसका मतलब क्या है कि जब एक व्यक्ति एक व्यक्ति किसी दूसरे राष्ट्र राज्य की नागरिकता प्राप्त कर लेता है, जैसे भारत का नागरिक अमेरिका की नागरिकता प्राप्त कर लेता है, तो ऐसी स्थिति में ज़्यादातर देशों में ये प्रावधान होता है कि वह पहले वाले देश की नागरिकता का त्याग कर दे, ठीक है। परंतु कुछ राष्ट्र राज्य ऐसे होते हैं जो दोहरी नागरिकता का लाभ उठाने देते हैं। अर्थात एक व्यक्ति जब एक देश का नागरिक होता है, एक राज्य का नागरिक होता है और दूसरे राष्ट्र राज्य की नागरिकता भी प्राप्त कर लेता है, तो इसे त्याग करने के लिए नहीं कहा जाता है। ध्यान रखना है आपको, ठीक है। मैंने यहाँ लिख दिया त्याग दोहरी नागरिकता का लाभ उठाने के लिए भी जो है उनको छूट दे दी जाती है। इसके बाद में अगली बात है, अधिकारों से संतुष्ट न हो तो सामाजिक आंदोलन का सहारा लिया जा सकता है। इसका मतलब ये है कि जब व्यक्ति, मनुष्य वास्तव में अपने राष्ट्र राज्य के अंतर्गत जो अधिकार दिए गए हैं उन अधिकारों से यदि संतुष्ट नहीं है तो ऐसी स्थिति में ये आंदोलन का सहारा ले सकते हैं। जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका के अंतर्गत अश्वेत लोगों को नागरिक अधिकार प्रदान नहीं किए गए थे, उनको नागरिक अधिकारों की सुविधा नहीं थी। ऐसी स्थिति में उन्होंने जो है आंदोलन किया और 1964 के अंतर्गत अश्वेत व्यक्तियों को भी नागरिक अधिकार प्रदान किए गए। एग्जाम्पल दिया है मैंने, ठीक है भाई। अगली बात आ रही है, नागरिकता की मूल संकल्पना कर्तव्य भावना के साथ जुड़ी थी, अधिकार का विचार गौण था। अब ध्यान देंगे भाई, जो नागरिकता की मूल संकल्पना है ना, प्रारंभ में, प्रारंभ में मीन्स अरस्तु से भी पहले, मैं इसके इतिहास के बारे में अगली वीडियो में सारी बातें करूंगा। अरस्तु से भी पहले जो नागरिकता की मूल संकल्पना थी वो कर्तव्य भावना के साथ जुड़ी हुई थी। किसके साथ जुड़ी हुई थी? कर्तव्य भावना के साथ, कर्तव्य दायित्व, कर्तव्य भावना के साथ जुड़ी हुई थी। परंतु आगे जब हम बढ़ते हैं, क्या अधिकार का विचार प्रारंभ में गौण था, मतलब अधिकार का विचार गौण था। केवल हम ये कह सकते हैं कि भी कर्तव्यों की बात की जाती थी पहले कि सभी अपने कर्तव्यों का पालन कीजिएगा, अधिकार तो स्वतः ही प्राप्त हो जाएंगे, स्वतः ही रक्षित हो जाएंगे। लेकिन आगे क्या हुआ कि आज वर्तमान समय में आज नागरिकता की पहचान अधिकारों से की जाती है। मतलब जितने ज़्यादा किसी राष्ट्र राज्य के द्वारा व्यक्तियों को अधिकार दिए जाते हैं वह राष्ट्र राज्य उतना ही श्रेष्ठ माना जाता है, ठीक है।
कर्तव्य वहीं तक स्वीकार जहां तक अधिकारों को कायम रखने के लिए जरूरी हो। मतलब कर्तव्य केवल वहीं तक स्वीकार किए जाते हैं जहां तक अधिकारों को कायम रखने के लिए जरूरी हो। बस, मतलब अधिकार कायम रहे केवल वहीं तक कर्तव्यों का पालन किया जाए। जबकि प्रारंभ में मतलब नागरिकता की मूल जो संकल्पना है उसमें कर्तव्य की भावना के साथ ही जुड़ी हुई थी, अधिकारों का विचार गौण था। जबकि आधुनिक समय में वास्तव में अधिकारों का जो विचार है वह प्रधान हो गया है और कर्तव्य का जो विचार है वह गौण हो गया है। विपरीत स्थिति होगी ना, तो आप यहाँ तुलनात्मक दृष्टि से अध्ययन कर सकते हैं। किसी भी रूप में को, कोई प्रश्न पूछा जाए तो यहाँ पर गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद में मैंने यहाँ तैयार किया आपके लिए नागरिकता का स्वरूप, ये डायग्राम है, इसके माध्यम से सारी बात स्पष्ट हो जाएंगी। क्या व्यक्ति और राज्य का परस्पर संबंध समझें। क्या यहाँ पर जो है व्यक्ति है, व्यक्ति के कुछ कर्तव्य और दायित्व होते हैं राज्य के प्रति। किसके प्रति? राज्य के प्रति। इसी के साथ में व्यक्ति की जो है कुछ निष्ठाएं होती हैं राज्य के प्रति। मतलब यहाँ जो मैंने लिखा नागरिक ऐसा व्यक्ति जो राज्य के प्रति निष्ठा रखता है और इसे राज्य का संरक्षण प्राप्त होता है, तो व्यक्ति की निष्ठा होती है राज्य के प्रति। अब इसके बदले में, इसके बदले में मतलब यहाँ मैं समझाऊंगा आपको, इसके बदले में राज्य के द्वारा इस व्यक्ति को, व्यक्तियों को क्या है, संरक्षण दिया जाता है। और इसी के साथ में राज्य के द्वारा जो है यहाँ नागरिक जो होते हैं उनको नागरिक, राजनीतिक और सामाजिक अधिकार प्रदान किए जाते। तो मूल बात ये हो गई कि यहाँ नागरिकता के स्वरूप को समझना है तो व्यक्ति और राज्य के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करना ही पड़ेगा। क्या है ये संबंध, आप दूसरे रूप में भी समझ सकते हैं इसको कि वास्तविक रूप में व्यक्ति और राज्य के पारस्परिक संबंधों का जो अध्ययन है हम दो रूपों के आधार पर कर सकते हैं। कैसे? एक तो ये कि भाई <clears throat> व्यक्ति को राज्य से क्या-क्या प्राप्त होना चाहिए, तो ये प्राप्त हो रहा है नागरिक, राजनीतिक और सामाजिक अधिकार प्राप्त हो रहे हैं। क्या-क्या प्राप्त होता है? संरक्षण भी प्राप्त हो रहा है। तो व्यक्ति को राज्य से क्या-क्या प्राप्त होता है ये तो इसके अधिकार हो जाते हैं, अधिकार हो जाते हैं। और व्यक्ति को राज्य के प्रति क्या-क्या करना चाहिए इसके कर्तव्य हो जाते हैं, जैसे कर्तव्य और दायित्व, निष्ठा। तो वास्तविक रूप में ये नागरिकता का स्वरूप हो गया। इसका मतलब क्या हो गया, जैसे मैंने प्रारंभ में लिखा है कि वह स्थिति जिसमें व्यक्ति किसी राजनीतिक समुदाय का पूर्ण और उत्तरदायी सदस्य होता है और सार्वजनिक जीवन में भाग लेता है। फिर मैंने लिखा नागरिक ऐसा व्यक्ति जो राज्य के प्रति निष्ठा रखता है और इसे राज्य का संरक्षण प्राप्त होता है। तो आप इस डायग्राम के माध्यम से भी जो है नागरिकता का स्वरूप समझ सकते हैं। नोट कीजिएगा, व्यक्ति, राज्य, पारस्परिक संबंध। व्यक्ति वास्तविक रूप में जो है राज्य के प्रति निष्ठा रखता है, क्योंकि डेफिनेटली वहाँ की नागरिकता उसके पास है तो निष्ठा तो रखनी पड़ेगी। और इसके साथ में व्यक्ति की कुछ कर्तव्य भी होते हैं राज्य के प्रति। अब जब व्यक्ति वास्तविक रूप में राज्य के प्रति निष्ठा रख रहा है, अपने कर्तव्यों का पालन कर रहा है, तो डेफिनेटली राज्य के द्वारा भी जो है व्यक्तियों को संरक्षण दिया जाएगा और नागरिक, राजनीतिक और सामाजिक अधिकार प्रदान किए जाएंगे। तो आप दूसरे रूप में कह सकते हैं कि व्यक्ति को राज्य से क्या-क्या प्राप्त होता है ये तो इसके अंतर्गत आ जाएगा, और व्यक्ति को राज्य के लिए क्या-क्या करना चाहिए ये कर्तव्य, दायित्व और निष्ठा के अंतर्गत आ जाएगा। आप इन दो रूपों में व्यक्ति और राज्य के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन कर सकते हैं। ये हो गया आपका नागरिकता की संकल्पना का अर्थ।
अर्थ हो गया। इसके बाद में इसका ये नागरिकता का स्वरूप हो गया और यहाँ जो है ये नागरिकता के प्रकार हो गए, औपचारिक नागरिकता और तात्विक नागरिकता। ये जो मैंने बातें समझाई हैं किसी एक देश विशेष के संदर्भ में नहीं समझाई हैं, बल्कि मूल रूप में जो नागरिकता की संकल्पना है मैंने उसको समझाया है। इसके बाद में अगला जो लेक्चर होगा वह है नागरिकता के इतिहास के बारे में या नागरिकता का ऐतिहासिक विकास, इसके संदर्भ में हम चर्चा करेंगे। स्टूडेंट्स, मुझे पूरा विश्वास है कि आप ये सभी बातें ठीक से समझ गए होंगे। Yes, okay, thank you very much, thank you very much.